नमस्कार दोस्तों, कथा मंथन में आपका स्वागत है। कथा मंथन में आज की कहानी है स्त्री और पुरुष, लेखक MUNSHI PREMCHAND। विपिन बाबू के लिए स्त्री ही संसार की सबसे सुंदर वस्तु थी। वह कवि थे और उनकी कविता के लिए स्त्रियों के रूप और यौवन की प्रशंसा ही सबसे चित्ताकर्षक विषय था। जबान पर स्त्री का नाम आते ही उनकी आंखें जगमगा उठती, कान खड़े हो जाते, मानो किसी रसिक ने गाने की आवाज़ सुन ली हो। जब से उन्होंने होश संभाला तभी से उन्होंने उस सुंदरी की कल्पना करनी शुरू की जो उसके हृदय की रानी होगी। कविताओं में उसका गुण गाते, मित्रों से उसकी चर्चा करते, नित्य उसी के ख्याल में मग्न रहते। और वह दिन भी समीप आ गया जब उनकी आशाएं हरे भरे पत्तों से लहराने लगी। उनकी मुरादें मुरादें पूरी हुई। कॉलेज की अंतिम परीक्षा समाप्त हो गई और विवाह के संदेशे आने लगे। विवाह भी तय हो गया। विपिन बाबू ने कन्या को देखने का बहुत आग्रह किया, लेकिन जब उनके मामू ने विश्वास दिलाया कि लड़की बहुत ही रूपवती है, मैंने उसे स्वयं अपनी आंखों से देखा है, तो वह राजी हो गए। धूमधाम से बारात निकली। विवाह का मुहूर्त आया। वधू आभूषणों से सजी हुई मंडप में आई तो विपिन को उसके हाथ पांव नजर आए। कितनी सुंदर उंगलियां थीं, मानो द्वीप शिखाएं हों। अंगों की शोभा कितनी मनोह-, मनमोहक थी। विपिन भूले न समाये। दूसरे दिन वधू विदा हुई तो वह उसके दर्शनों के लिए ललायित हो उठे। और ज्यों ही रास्ते में कहारों ने पालकी रखकर मुंह हाथ धोना शुरू किया, चुपके से जाकर वधू के पास पहुंच गए। वह घूंघट हटाए पालकी से सिर निकाले बाहर झांक रही थी। विपिन की निगाह उस पर पड़ी। क्रोध, घृणा, निराशा की एक लहर उनके शरीर में दौड़ गई। यह परम सुंदरी रमणी ना थी जिनकी उन्होंने कल्पना की थी, जिसकी वह बरसों से कल्पना कर रहे थे। यह एक चौड़े मुंह, चिपटी नाक और फूले गालों वाली कुरूपा थी। रंग गोरा था पर उसमें लाली के बदले सफ़ेदी थी। और फिर रंग कैसा सुंदर हो, रूप की कमी तो नहीं पूरी कर सकता। विपिन का सारा उत्साह ठंडा पड़ गया। हाँ, इसे मेरे ही गले पड़ना था क्या? इसके लिए समस्त संसार में कोई और ना मिला था? उन्हें अपने मामू पर ऐसा क्रोध आया जिन्होंने वधू की तारीफों के पुल बांध दिए थे, मगर इस वक्त वह मिल जाते तो विपिन उनकी ऐसी खबर लेता कि याद रखते। जब कहारों ने फिर पालकियां उठाई तो विपिन मन में सोचने लगा, क्या इस स्त्री के साथ कैसे बोलूँगा, कैसे निर्वाह होगा इसके साथ? इसकी ओर तो ताकने से भी घृणा होती है। हाय ईश्वर, क्या यह सब वज्रपात मुझी पर करना था? विपिन को अपना जीवन नरक सा जान पड़ता। वह अपने मामू से लड़ा, ससुर को लंबा खर्रा लिखकर फटकारा, माँ बाप से हुज्जत की और जब इससे भी शांति नहीं हुई तो कहीं भाग जाने की बात सोचने लगा। आशा पर उसे दया अवश्य आती थी, पर अपने को समझाता कि उसमें उस बेचारी का क्या दोष है। उसने ज़बरदस्ती तो उससे विवाह ना किया होगा, लेकिन दया और विचार सब घृणा को ना जीत पाते और आशा को देखते ही उसके रोम रोम में व्याप्त हो जाती थी।
आशा अपने आप को अच्छे से अच्छा कपड़ा पहनाती, तरह तरह के श्रृंगार करके विपिन को रिझाती थी, पर यह विपिन को यह सब शुतुर शुतुरमगज से मालूम होते थे। वह दिल से चाहती कि उन्हें प्रसन्न करूं, उनकी सेवा के लिए अवसर खोजा करती, लेकिन विपिन उससे भागा फिरता। अगर कभी भेंट हो जाती तो जली कटी बातें सुनाता, जिसे सुनकर आशा रोती हुई वहां से चली जाती। और सबसे बुरी बात तो यह थी कि अब उसका चरित्र भ्रष्ट होने लगा था। वह यह भूल जाने की चेष्टा करने लगा कि मेरा विवाह हो गया। कई कई दिनों तक आशा उसके दर्शन भी न कर पाती। उसके कहे कहे की आवाज़ बाहर से आती हुई सुनती, झरोखों से देखती, दोस्तों के गले में एक हाथ डाले सैर करने जा रहे हैं और तड़प कर रह जाती। एक दिन खाना खाते समय उसने कहा, अब तो आपके दर्शन ही नहीं होते, क्या मेरे कारण घर छोड़ दीजिएगा? विपिन ने मुंह फेर कर कहा, घर पर ही तो रहता हूँ, आजकल जरा नौकरी की तलाश में हूँ, इसलिए दौड़ धूप ज़्यादा हो रही है। सुनती हूँ आजकल सूरत बनाने वाले डॉक्टर पैदा हुए हैं, क्यों नाहक चिढ़ाती हूँ, यहाँ तुम्हें किसने बुलाया था? आखिर इस मर्ज की दवा कौन करेगा? आशा ने कहा, इस मर्ज की दवा नहीं है, जो काम ईश्वर से ना करते बना उसे आदमी क्या करेंगे? यह तो तुम ही सोचो कि ईश्वर की भूल के लिए मुझे दंड दे रहे हो। संसार में कौन ऐसा आदमी है जिसे अच्छी सूरत बुरी लगती हो? लेकिन तुमने किसी मर्द को केवल रूपहीन हो, होने के कारण कुंवारा रहते देखा है? रूपहीन लड़कियां भी माँ बाप के घर नहीं बैठी रहती, किसी ना किसी तरह उनका निर्वाह हो जाता है और उसका पति उन पर प्राण ना देता हो, लेकिन दूध की मक्खी तो नहीं समझता। विपिन ने झुंझलाकर कहा, क्यों नाहक मेरा सिर खाती हो, मैं तुमसे बहस नहीं करना चाहता, फिर क्यों हुज्जत करती हो? आशा झिड़की सुनकर चली गई। उसे मालूम हो गया कि इन्होंने मेरी ओर से सदा के लिए हृदय कठोर कर लिया है। अब तो विपिन रोज सैर सपाटे करता, कभी कभी रात रात भर गायब रहता। इधर आशा चिंता और निराशा में घुलते घुलते बीमार पड़ गई, लेकिन विपिन भूलकर भी उसे देखने ना आता, सेवा करना तो दूर रहा। इतना ही नहीं, वह दिल से मनाता रहा कि मर जाए तो गला छूटे, आपकी खूब देखभाल करके अपनी पसंद का विवाह करेगा। अब वह और भी खुलकर खेला। पहले आशा से कुछ दबता था, कम से कम उसे यह धड़का लगा रहता था कि कोई मेरी चाल ढाल पर निगाह रखने वाला है। अब तो वह भी छूट गया। कुवासनाओं में ऐसा लिप्त हो गया कि मर्दाने कमरे में से जमघटे होने लगी। लेकिन विषय भोग से धन ही सर्वनाश नहीं होता, बुद्धि और बल का भी सर्वनाश होता है। विपिन का चेहरा पीला पड़ने लगा, देह क्षीण होने लगी, पसलियों की हड्डियां निकल आईं, आंखों के इर्द गिर्द गड्ढे पड़ गए। अब वह पहले से कहीं ज़्यादा शौक करता, नित्य तेल लगाता, बाल बनाता, कपड़े बदलता, किंतु मुख पर कांति न थी। रंग रोगन से क्या हो सकता है। एक दिन आशा बरामदे में चारपाई पर लेटी हुई थी। इधर हफ्तों से उसने विपिन को न देखा था। उन्हें देखने की इच्छा ही, उसे भय था कि वह ना आएंगे। फिर भी वह मन को रोक ना लग सकी। विपिन को बुला भेजा। विपिन को भी उस पर कुछ दया आ गई, आकर सामने खड़े हो गए। आशा ने उनके मुंह की ओर देखा और चौंक पड़ी। इतने दुर्बल हो गए कि पहचानना मुश्किल था। बोली, क्या तुम भी बीमार हो क्या? तुम तो मुझसे ज़्यादा घुल गए हो।
जिंदगी में रखा ही क्या है तो जीने की फिक्र क्यों करूं? विपिन ने कहा। जीने की फिक्र ना करने से कोई इतना दुबला नहीं हो जाता। तुमने कभी अपनी ओर देखा है? दवा क्यों नहीं करते? यह कहकर उसने विपिन का दाहिना हाथ पकड़कर अपनी चारपाई पर बैठा लिया। विपिन ने भी हाथ छुड़ाने की चेष्टा नहीं की। अब उसके स्वभाव में एक विचित्र नम्रता थी जो आशा ने कभी न देखी थी। बातों में भी निराशा टपकती थी, अक्खड़पन था, क्रोध की गंध ना थी। विपिन चारपाई पर बैठते हुए बोले, मेरी दवा अब मौत करेगी। मैं तुम्हें जलाने के लिए नहीं कहता, ईश्वर जानता है मैं तुम्हें चोट नहीं पहुंचाना चाहता। मैं अब ज़्यादा दिनों तक ना जीऊँगा। मुझे किसी भयंकर रोग के लक्षण दिखाई दे रहे हैं। डॉक्टरों ने भी वही कहा है। मुझे इसका खेद है, मेरे हाथों तुम्हें कष्ट पहुंचा, क्षमा करना। कभी कभी बैठे बैठे मेरा दिल डूब जाता है, मूर्छा सी आ जाती है। यह कहते कहते एकाएक वह कांप उठे, सारी देह में सनसनी सी दौड़ गई, मूर्छित होकर चारपाई पर गिर पड़े और हाथ पैर पटकने लगे, मुंह से फिचकुर निकलने लगा। सारी देह पसीने से तर हो गई। आशा का सारा रोग हवा हो गया। वह महीनों से बिस्तर न छोड़ सकी थी, पर इस समय वह उसके शिथिल अंगों में स्फूर्ति आ गई। उसने तेजी से उठकर विपिन को अच्छी तरह लेटा दिया। उनके मुख पर पानी की छींटें देने लगी। मेहरी भी दौड़ आई और पंखा झलने लगी। बाहर खबर हुई, मित्रों ने दौड़कर डॉक्टर को बुलाया। बहुत यत्न करने पर विपिन ने आंखें न खोली और संध्या होते होते उनका मुंह टेढ़ा हो गया और बायां अंग शून्य पड़ गया। हिलना तो दूर रहा, मुंह से बात निकलना भी मुश्किल हो गया। यह मूर्छा ना थी, फालिज था। फालिज के भयंकर रोग में रोगी की सेवा करना का आसान नहीं है। उस पर आशा तो महीनों से बीमार थी, लेकिन इस रोग के सामने वह अपना रोग भूल गई। पंद्रह दिनों तक विपिन की हालत बहुत नाजुक रही। आशा दिन के दिन और रात को रात ना समझती, हमेशा उनके पास बैठी रहती। उनके लिए पथ्य बनाना, उन्हें गोद में संभाल कर दवा पिलाना, उनके जरा जरा से इशारे को समझना उस जैसी धैर्यशाली स्त्री का काम था। अपना सिर दर्द से फटा जाता था, ज्वर से देह तपा करती, पर इसकी उसे जरा भी परवाह न थी। पंद्रह दिनों के बाद विपिन की हालत कुछ संभली। उनका दाहिना पैर तो लुंज पड़ गया था, पर तोतली भाषा में कुछ बोलने लगे थे। और सबसे बुरी गत उनके सुंदर मुख की हुई थी, जो इतना टेढ़ा हो गया जैसे कोई रबड़ के खिलौने को खींचकर बढ़ा दे। बैटरी की मदद से जरा देर के लिए बैठ या खड़े हो जाते थे, लेकिन चलने फिरने की ताकत न थी। एक दिन लेटे लेटे उन्हें क्या ख्याल आया, आईना उठाकर अपना मुंह देखने लगे। ऐसा कुरूप आदमी उन्होंने न देखा था। इस तरह से बोले, आशा, ईश्वर ने मुझे मेरे गुरूर की सज़ा दी है। वास्तव में यह वह बुराई का बदला है जो मैंने तुम्हारे साथ की। अब तुम अगर मेरा मुंह देखकर घृणा से मुंह फेर लो तो मुझे जरा भी शिकायत न होगी। मैं चाहता हूँ कि तुम मुझसे मेरे दुर्व्यवहार का बदला लो जो मैंने तुम्हारे साथ किया है। आशा ने पति की ओर कोमल भाव से देखकर कहा, मैं तो आपको अब भी उसी निगाह से देखती हूँ, मुझे तो आप में कोई अंतर नहीं दिखाई देता। विपिन बोला, वाह, बंदर का सा मुंह हो गया और तुम कहती हो कोई अंतर नहीं। मैं तो अब कभी बाहर ना निकलूंगा, ईश्वर ने सचमुच मुझे दंड दिया। बहुत यत्न करने पर विपिन का मुंह तो सीधा ना हुआ, बायां भाग इतना टेढ़ा हो गया कि चेहरा देखकर डर मालूम होता था। हाँ, पैरों में इतनी शक्ति जरूर आ गई कि वह चलने फिरने लायक हो गए। आशा ने पति की बीमारी में देवी की मनौती की थी। आज उसी की पूजा का उत्सव था। मोहल्ले की स्त्रियां बनाव सिंगार के जमाती, गाना बजाना हो रहा था। एक सहेली ने पूछा, क्यों आशा, अब तो तुम्हें उनका मुंह जरा भी अच्छा ना लगता होगा? आशा बोली, मुझे तो पहले से कहीं अच्छा मालूम होता है। चलो बात बनाती हूँ। नहीं बहन, सच कहती हूँ, रूप के बदले मुझे उनकी आत्मा मिल गई जो रूप से कहीं बढ़कर है। विपिन कमरे में बैठे हुए थे। कई मित्र जमाते, ताश हो रहा था। कमरे में एक खिड़की थी जो आंगन में खुलती थी। वह वक्त बंद थी। एक मित्र ने चुपके से उसे खोल दिया और शीशे से झांककर विपिन से कहा, आज तो तुम्हारे यहाँ परियों का जमघट है, बंद कर दो। अजी जरा देखो तो कैसी कैसी सूरतें हैं। तुम्हें इन सब में से कौन सी सबसे अच्छी मालूम होती है? विपिन ने उड़ती हुई नज़रों से देखा, मुझे तो वही सबसे अच्छी मालूम होती है जो थाल में फूल रख रही है। वहाँ ही आपकी निगाह, क्या सूरज के साथ तुम्हारी निगाह भी बिगड़ गई? मुझे तो वह सबसे बदसूरत मालूम होती है, इसलिए कि तुम उसकी सूरत देखते हो, पर मैं उसकी आत्मा को देखता हूँ। अच्छा, यही मिसेज विपिन है। जी हाँ, मिसेज विपिन नहीं, वह देवी है, देवी।